हेलो दोस्तो आप सभी लोग कैसे हो और आप लोगों का बहुत बहुत सागत है मेरे यूटीब चैनल पर मेरा नाम है रश्मी सचान उमीद है आप वीडियो पसंद कर रहे हैं तो आज की इस वीडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा अगर पसंद आए तो और ट्राइ कीजिएगा साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मद्भूलिएगा ये बिल्कुल फ्री है और आने माले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंशती रहेगी तो चलिए फटा-फट हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ सबसे पहले तो दोस्तों इस गार्डन पर तुम सुन्दर से गार्डन पर एक नजर ढालीजिए आप जल्दी से मैं आपको इसके कुछ जलक दिखा देती हूं बारिस का मौसम है बहुत ही आसान होता है ने पौदों को लगाना और अपने गार्डन को हरा भरा और सुन्दर ब लगी हुई है तुलसी जहां पर आज हम यह वीडियो बनाने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं तो देखिए तुलसी को देखकर यह आपको दिख रहा है ना डाक कलर डाक कलर की तुलसी आपके सामने है तो यह है हमारी कृष्ण तुलसी जिसे हम स्याम तुलसी भी बोल लगा सकते हैं गंबले में लगाने पर तुलसी जल्दी सूख जाती है लेकिन कोशिश करें आप तुलसी को अगर लंबे समय के लिए दो चार साल के लिए रखना चाते हैं तो आप इसे नीचे ही लगाएं जिसी कि आप यहां देख पा रहें मैंने लगाया हुआ है और अच् लगी मंजरी आई तो मंजरी का स्टेम आप देख रहे हैं न कैसे डार्क है जो बीच की डंडी होती है अब आते हैं हम राम तुलसी पर यह राम तुलसी देखिए कितनी हरी है इसका जो कलर है दम ब्राइट ग्रीन है यह भी नीचे लगाई गई है इसलिए इतनी हेल्दी ह है जबकि गंबले में इतना हेल्दी करना काफी मुश्किल होता है साथी साथ पानी की बहुत ज़्यादा ज़रत होती है जल्दी जल्दी पानी देना पड़ता है तो देखिए इसकी पतियां एकदम हरी है इसके साथी साथ में इसमें जो टेस्ट में काफी फरक होता है राम तुलसी होती है उसका जो टेस्ट होता है वो काफी स्ट्रॉंग होता है साथी साथ में जो उसके और दिये गुण हैं वह भी बहुत स्ट्रॉंग होते हैं निकी बहुत बढ़िया होते हैं तो इसमें भी मंजरी आई हुई है अभी हलकी हलकी वैसे तो मंजरी को बीच-बीच म तो आप देख पा रहे होंगे दोनों में अब आपको अंतर एकदम साफ समझ में आ रहा होगा तो देखिए वैसे तो कहते हैं कि तुलसी को जो है वो चबाकर नहीं खाना चाहिए यानि कि पानी की साहता से पती को ऐसे ही निगल लेना चाहिए और सबसे जो इंपॉर्टन बा होती है वो एकदम ब्राइट ग्रीन होती है यानि कि वो ब्लैक ब्लैक या परपल सी नहीं होती है अब आप जब पास से देखेंगे आपको अंतर एकदम साफ समझ में आ रहा होगा अब आप जल्दी से पहचान जाएंगे कौन सी कृष्ण है और कौन सी राम है तो से कि कहते हैं तो अब आप समझ जाएएगा कि जो तासीर होती है वह बहुत गरम होती है कृष्ण तुलिसी की और राम तुल्सी जो तासीर हो ठंडी होती है मंजडी में भी फरक सेवन करें तो आप ये कृष्णि तुलसी का सेवन करें और अगर गर्मियों में कर रहे हैं तो राम तुलसी का करें और बहुत जरूरी होता है कि अगर आपके घर में तुलसी है और वैसे तो आप जरूरी लगाएं तुलसी अपने घर पर तो डेली सुबह इसे जरूर खाएं अपनी चाय म मामूली लगता है लोगों को तुलसी में अंतर लेकिन ये एक जरूरी अंतर होता है कि तासीर में जो है वो और साथी साथ कृष्ण सुलसी में और सदीगुन बहुत ज्यादा होता है जैसे कि मैं आपको बताया मैंने अभी आपको तो देखिए यह ना और हमारी जो हिंदुस जरूर लगाए उमीद है इसका फर्क आपको समझ में आया होगा इसके उसदीगुन आपको समझ में आये होंगे तो आप से आप ध्यान में रखिएगा तो वैसे तो दोनों ही तुलसी लगाए जो भी आपके पास उपलब धो पाए इसी के साथ में इस वीडियो को हम यहीं